आज चार जून है, जिस तरह से काउंटिंग शुरू हो गई है, मेरे साथ समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय प्रमुख महासचिव प्रोफेसर रामगोपाल यादव हैं, हम इनसे बात करते हैं। प्रोफेसर साहब, काउंटिंग शुरू हुई है, जिस तरह से जो स्थिति दिखाई जा रही थी कि कहीं ना कहीं प्रत्याशियों के द्वारा आशंकाएँ भी जताई जा रही थी, किस तरह से देखते हैं आप और किस किस तरह का मैसेज पार्टी कार्यकर्ताओं को भी दिया गया है?
देखिए, अब तो काउंटिंग शुरू हो गई है, बारह बजे तक सारी स्थिति भी स्पष्ट हो जाएगी। अब अनुमान लगाना, गैस करने का कोई समय भी नहीं रह गया और उचित भी नहीं लगता है।
जी।
हम तो लोगों से यही अपील करेंगे कि जो जनता ने लोगों को वर्डिक्ट दिया है उम्मीदवारों के पक्ष में या खिलाफ, उसको स्वीकार करें और किसी तरह से कहीं कोई अशांति न हो। प्रशासन को भी ये चाहिए कि उनका रवैया बिल्कुल ट्रांसपेरेंट और ऑनेस्ट लगे लोगों को। केवल यही नहीं कि वो ईमानदार हैं, बल्कि ईमानदार लोगों को लगे भी, ऐसा होना चाहिए।
जी। जिस तरह से मतलब शुरू से ही एक ऐसी स्थिति बनी थी कि इंडिया गठबंधन और एनडीए के बीच में जो एक कसाकसी थी बीच में, तो किस तरह से इस बार आप देखते हैं, और चूँकि अब कुछ घंटों में ही सारे परिणाम आ जाएँगे, तो आपका किस तरह का दावा रहेगा?
पॉलिटिकल उसमें ये हम लोग कोई दुश्मन नहीं होते हैं,
जी।
अपोनेंट होते हैं, एनिमी नहीं होते हैं। राजनीति में चुनाव वोट पड़ गए, चुनाव रिजल्ट आ जाएगा, सारी स्थिति नॉर्मल होगी, जीतेगा वो मिठाई बांटेगा और हारेगा वो जीते हुए को बधाई देगा।
जी। नहीं, जिस तरह से प्रोफेसर रामगोपाल यादव देखते हैं, चूँकि परिवार भी चुनाव लड़ा और पार्टी ने भी इस बार जिस दमखम के साथ पूरे गठबंधन के साथ चुनाव लड़ा है, तो उस चुनाव के परिदृश्य जब परिणाम तो आएंगे ही, लेकिन आप किस तरह की स्थिति देखते हैं, चूँकि अभी शुरुआती रुझान आने शुरू हुए?
नहीं, रुझान जब तो पोस्टल बैलेट के रुझान कोई रुझान नहीं होते हैं, वही रुझान होंगे।
हम्म।
ईवीएम्स के रुझान भी दो तीन राउंड के बाद भी कहीं कहीं ऐसा होता है, किसी क्षेत्र में शुरू एक पार्टी का वोटर वाले लोग रह रहे हैं, दूसरा आया तो दूसरे को हो गए थी, तो वो क्लियर नहीं होता, तीन चार राउंड होने के बाद होता है।
जी। जी।
लेकिन हमें बहुत आशा है कि जनता ने बहुत ही ज़बरदस्त समर्थन इंडिया गठबंधन को अब की दिया है। ओवरऑल सारी कम्युनिटीज़ का, सारी बिरादरियों का धर्म और जात से ऊपर उठकर गठबंधन को वोट मिला है। और वो परंपरागत वोट जो बीजेपी को मिला करता था, उसमें से भी कहीं दस परसेंट, कहीं पंद्रह परसेंट, कहीं बीस परसेंट वोट गठबंधन को मिला। और जो बहन जी का वोट है उसमें से कम से कम आधा और कहीं कहीं तो और ज़्यादा वोट मिला है। तो इसलिए जो रिजल्ट आएंगे वो आश्चर्यजनक होंगे। अभी लोग कुछ भी करते रहें, लेकिन रिजल्ट जो है वो चौंकाने वाले होंगे और गठबंधन के पक्ष में होंगे।
जिस तरह से आप कह रहे हैं कि सभी जातियों को का वोट समाजवादी पार्टी या इंडिया गठबंधन को मिला है, वहीं दूसरा भारतीय जनता पार्टी ये कहती है कि चूंकि इन्होंने पीडीए बनाया तो अपने आप को एक जगह संकुचित कर दिया है और उसके बाद हमको सब जगह का वोट मिल रहा है।
ऐसा है, संकुचित तो इसलिए नहीं किया है कि अगर ये वही बात उनकी मान लें तो जो बचा हुआ वोट पंद्रह परसेंट है, पंद्रह परसेंट पचासी परसेंट फिर मुकाबला कैसे हो सकता है?
जी।
संकुचित नहीं किया है। हमने छः ब्राह्मणों को टिकट दिया, सात ठाकुरों को टिकट दिया है, हर जात को टिकट दिया, सात कुर्मियों को दिया है, छः कुशवाहों को दिया है, निषादों को दिया है, बघेलों को दिया है, यादवों मुसलमानों को कम दिया है, जो हमारा पूर्व वोट था।
जी।
सारे लोगों को एडजस्ट किया, कोई आरोप लगा ही नहीं सकता है। तथ्य देखते नहीं, इन्होंने तो दिया नहीं किसी को।
जी। अच्छा, एक सवाल जरूर बनता है, चूंकि आज आप सैफई में हैं, बड़े आज शांत प्रिय मुद्रा में और अपने साथियों और अपने लोगों से बात कर रहे हैं, तो किस तरह से इस बार सैफई में तैयारियां रखी गई? चूंकि परिवार भी चुनाव लड़ रहा है, बगल में ही आपका बेटा और भतीजा भी चुनाव लड़ रहा है, तो इस बार किस तरह का मुंह मीठा आप देखते हैं?
अरे ऐसे इससे पहले भी हमारे परिवार में पाँच छः एमपी हो चुके हैं, इस बार फिर होने जा रहे हैं, तो वो तो है ही। ये सड़सठ से चुनाव जीतते हारते आ रहे हैं लगातार, कोई न कोई हो, एक दो तीन चार पाँच छः तक रहे हैं यहाँ से जनप्रतिनिधि, तो रहेंगे तो वो कोई नई बात नहीं। और हम प्रदर्शन जीतने के बाद कभी हम लोगों ने जुलूस नहीं निकाला, कभी कोई प्रदर्शन नहीं किया और अब भी नहीं निकालेंगे।
जी।
है ये
नहीं, जुलूस को लेकर तो प्रशासन भी कहता है, लेकिन एक खुशी के जो मौके आते हैं उसमें किस तरह के जश्न?
अरे खुशी के मौके में तो खुशी के मौके में तो मिठाइयाँ बंटती हैं, सो बटेंगे।
सैफई में इस तरह किस, इस बार किस तरह का जश्न रहने वाला है?
अब सैफई में तो जश्न होगा, वैसा सारे हिंदुस्तान में कहीं नहीं हो सकता।
तो ये आपने देखा, ये प्रोफेसर रामगोपाल यादव हैं जिनका कहना है कि परिवार तो जीतेगा ही, साथ में जिस तरह से समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन ने अपनी जिस तैयारी के साथ चुनाव लड़ा है, इस बार पूरे देश में जश्न होगा और सैफई में भी मिठाइयाँ बटेंगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।